AC, cooler, fridge, deep freezer, inverter, mobile सब मौजूद है। अंबेडकर चौराहे के सामने पावर पॉइंट इलेक्ट्रॉनिक, सभी प्रोडक्ट वो भी रीजनेबल रेट पर। एक बार जरूर विजिट करें। मध्य प्रदेश के खंडवा के शासकीय जिला महाविद्यालय के डीन अनंत पवार ने एक आदेश निकाला है, जिस आदेश को लेकर खंडवा शहर में दो तरह की चर्चा है। पहली चर्चा पॉजिटिव है, दूसरी चर्चा नेगेटिव है। आइए आदेश है क्या और इन्होंने इस आदेश में क्या लिखा है। दरअसल ये आदेश कुत्तों को लेकर है। मेडिकल कॉलेज कैंपस में कुत्तों को खाना ना खिलाने को लेकर उन्होंने एक आदेश निकाला है कि कुत्ते जो कॉलेज कैंपस में मौजूद हैं उन्हें ना ही कैंपस का कोई भी स्टूडेंट, टीचर और ना ही कैंटीन का कोई व्यक्ति खाना खिलाए। उनके इस आदेश पर दो तरह की बात हो रही है। एक ये कि ये उनका अधिकार है और कॉलेज कैंपस में कुत्ते कायदे से नहीं रहने चाहिए, लेकिन अगर है और वो उनकी संख्या ना बढ़े और वो किसी को नुकसान ना पहुंचाए, इसको लेकर अगर उन्हें खाना नहीं मिलेगा तो वो कॉलेज कैंपस से बाहर जाकर खाना खाएंगे और कॉलेज कैंपस कुत्तों से मुक्त हो जाएगा। निश्चित ही टेक्निकल तौर पे उनका अधिकार है। दूसरी चर्चा ये हो रही है कि कुत्ते अगर किसी को नहीं काट रहे हैं और जीव दया स्टूडेंट, टीचर, कैंटीन वाला दिखा रहा है तो इससे उन्हें क्या दिक्कत है? दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और अगर कुत्ते किसी को हार्म नहीं पहुंचा रहे हैं, नुकसान नहीं पहुंचा रहे हैं, तो मानवता के नाते, इंसानियत के नाते, जीव दया के नाते जो सभी जगह अच्छे लोग दिखाते हैं वो दिखाई जानी चाहिए और कुत्तों को खाना खिलाते रहना चाहिए। दो तरह की बात हो रही है। आप इसको लेकर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। आप कमेंट कम कर रहे हैं, अगर किसी विषय पर आपकी कोई राय है तो आपको रखनी भी चाहिए। इस विषय पर आपकी क्या राय है आपको ज़रूर रखनी चाहिए। अब पूरी खबर आपको विस्तार से बनाते हैं। दरअसल मेडिकल कॉलेज कैंपस में कुत्तों की बढ़ती संख्या को रोकने के लिए डीन ने उन्हें रोटी खिलाने पर रोक लगा दी है। कॉलेज परिसर में रहने वाले डॉक्टर, स्टाफ और एमबीबीएस के छात्र छात्राओं की सुरक्षा को लेकर डीन ने यह आदेश जारी किया है, ऐसा उनका लॉजिक है। डीन डॉक्टर अनंत पवार का लॉजिक है कि परिसर में बढ़ते कुत्तों की संख्या और उनके बच्चों और बड़ों के लिए ये खतरा बनते जा रहे थे, क्योंकि कुत्ते परिसर में खेलने वाले बच्चों को काटने के लिए दौड़ रहे हैं, ऐसा उनका कहना है। परिसर में उन्हें खाना खाने को नहीं मिलेगा तो अपने आप वो यहाँ से चले जाएंगे, क्योंकि कैंपस में बढ़ती कुत्तों की संख्या को देखते हुए उन्हें शिफ्ट करने के लिए दो बार पत्र लिखा जा चुका था, लेकिन नगर निगम द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की। जानकारी के मुताबिक कॉलेज परिसर में 60 परिवार और लगभग 550 से अधिक एमबीबीएस कोर्स की पढ़ाई कर रहे विद्यार्थी आवास और हॉस्टल में रहते हैं, जबकि हर दिन लगभग 150 से 200 की संख्या में परिसर के बाहर रहने वाला स्टाफ काम के लिए कॉलेज परिसर में आता जाता रहता है।
एक पेपर में दिए उनके बयान के अनुसार कॉलेज परिसर में कुत्तों की संख्या बढ़ रही है क्योंकि यहाँ के रहवासी उन्हें भोजन उपलब्ध कराते हैं। कुत्ते परिसर में बच्चों के पीछे काटने के लिए दौड़ रहे थे, इसलिए कुत्तों को भोजन देने पर रोक लगाने के आदेश जारी किए हैं ताकि खाना नहीं मिलने पर वो परिसर से बाहर चले जाएं। ऐसा उन्होंने एक न्यूज़पेपर को अपने बयान दिए हैं। कुल मिलाकर दोनों तरह की बातें हैं। एक ये कि कॉलेज कैंपस उनके क्षेत्राधिकार में आता है और वहाँ पर कोई अनहोनी ना हो, इसलिए उनका राइट है कि वो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन वो नगर निगम की टीम से कुत्तों को कैंपस से बाहर निकलवा सकते थे, कलेक्टर साहब से शिकायत कर सकते थे, कमिश्नर से शिकायत कर सकते थे। और एक मेडिकल कॉलेज का डीन बड़ा प्रोफाइल होता है, उनकी इतनी ताकत होती है कि वो डेफिनेटली नगर निगम की टीम से काम करा सकते थे। ऐसे में लोगों को ये समझ में नहीं आ रहा कि कुत्तों को भोजन बंद कर देने से क्या होगा। कुत्ते एक स्मार्ट प्राणी होते हैं, ये सही है, उनकी सेंस अच्छी होती है, लेकिन वो इतने स्मार्ट भी नहीं होते। उनको ये समझ में आ जाएगा कि भाई डीन साहब नाराज हो गए, अब कॉलेज कैंपस से चलो अपने कुणबे को लेकर बाहर चलते हैं और बाहर के लोग अपने को रोटी दे देंगे। हो सकता है वो भूखे वहीं इस होप में, जैसा कि कुत्तों का स्वभाव होता है, वो जो उन्हें प्यार करता है उनके इर्द गिर्द घूमते रहते हैं पूंछ हिलाकर। और कॉलेज कैंपस में बहुत से ऐसे लोग हैं जो जीव दया दिखाते हैं, उनसे प्रेम करते हैं, जानवरों के प्रति प्यार रखते हैं, वो उन्हें बहुत कुछ दिया करते थे और वो भी वहाँ पर उनके लाडले हो चले थे। ऐसे स्टूडेंट को भी इस आदेश से बुरा लगा है जो अंदर खाने की चर्चा है, और बहुत से लोगों को ये बात सुनकर बुरा लगा है कि इसका सॉल्यूशन दूसरा हो सकता था, उनको रोटी देना बंद नहीं करना चाहिए था, ऐसा बहुत लोग कह रहे हैं। बहरहाल दोनों पक्षों की अपनी अपनी बात है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, केवल मूक दर्शक बने मत रहिएगा।
जी हाँ, प्रकृति का ऋण चुकाएं, एक पौधा जरूर लगाएं। अब अपने घर, आंगन, छत, बालकनी, पोर्च को पौधों से सजाएं। अब समस्त प्रकार के पौधों के लिए संपर्क करें Shri Dadaji green nursery, Mondi road, Sohni godown के पास, साथ ही क्रोमा शोरूम के पास, पदम नगर, इंदौर रोड, खंडवा। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।